एक दसवीं कक्षा में पढ़ने वाला पंद्रह साल का लड़का जिसकी जिंदगी बाकी बच्चों से बिल्कुल अलग थी। दरअसल उस बच्चे को आत्माएं दिखाई देती थी, वो भी बचपन से। लेकिन ये सब तो सिर्फ एक शुरुआत थी। आगे चल के उसकी जिंदगी में क्या क्या होने वाला है उसका उस लड़के को अंदाजा तक नहीं था। तो इस कहानी की शुरुआत होती है आज की रात से, जहां पर एक अनजान लड़की उसी लड़के के घर के पास आती है। उस लड़की को ये लगता है कि इस एरिया के आसपास किसी के पास तो कोई ज्यादा स्पिरिचुअल प्रेशर है। स्पिरिचुअल प्रेशर को तुम ऐसे समझो जैसे कि किसी के पास ज्यादा आत्मशक्ति है नॉर्मल इंसानों से, और ये उसी को सेंस करते हुए यानी कि उसी को महसूस करते हुए यहाँ तक आ पहुंची है। और ये अब उसी लड़के के घर में आ चुकी है। हमारा करेक्टर आ गया इचिगो कुरोसाकी, बाल ऑरेंज, आईज ब्राउन और ऑक्यूपेशन हाई स्कूल स्टूडेंट। इसकी स्पेशल स्किल है कि इसको आत्माएं दिखाई देती हैं। You are saying you can see me. देखो मैंने कहा था ना कि ये लड़का आत्माओं को देख सकता है, इसलिए ये इसे भी देख पा रहा है और इसे तो ये यकीन नहीं होने वाला कि कोई इंसान आत्माओं को देख भी सकता है। इसने पूछा कौन है ये? इसने कहा कि ये एक सोल रीपर है। अब देखो कहानी कुछ ऐसी है कि जो स्पिरिट्स इविल होती है ना उन्हें हम होलो कहते हैं, और उन्हीं होलो को मारने का काम होता है सोल रीपर्स का, यानी कि शिनिगामीज का। और शिनिगामीज जहाँ रहते हैं उस जगह को कहते हैं सोल सोसाइटी, और ये लड़की भी सोल सोसाइटी के अंदर से ही आई है। There is something huge hollowing out there, what was that? असल में इसको फील हो गया कि आसपास कोई बड़ा सा मतलब कुछ तो इविल स्पिरिट या कुछ तो इस लड़के को डिटेक्ट हो रही है। देखो आवाज आने लगी उसकी दहाड़ने की। Now I hear it definitely a hollow. देखो वो हॉलो है पक्का। चलो बाहर निकलते हैं। यूजू, यूजू, हाँ यूजू, चलो इसकी बहन है, कुरोसाकी की बहन है। Ichigo Karin's been, Ichigo you have got to save her. अच्छा कुछ तो गड़बड़ हो गई भैया। जो हॉलोज होते हैं उनका मेन काम यही होता है कि वो आत्माओं को और इंसानों को खाने का काम करते हैं। अब मैं देखता हूँ कि हॉलो कहाँ पर है। ये रहा, ये रहा हॉलो, तो ये रहा। इसको मैं हाथ से मार सकता हूँ क्या? इतनी जान है मेरे अंदर भाई। दो दो मुक्कों में तो निपट गया ये। और भी हैं क्या आसपास? ये रे रे तेरी तो निकल। अबे दो मुक्कों के होनी हॉलो कहते हैं अपने आप को। अच्छा तो ये है इसकी बहन जिसको हॉलो ने उठा लिया है और अब हमें इसे बचाना होगा। ये कह रही है कि जो हॉलो हैं ज़्यादातर उन्हीं लोगों को खाने के चक्कर में लगे रहते हैं जिन लोगों के पास ज़्यादा स्पिरिचुअल एनर्जी होती है, यानी कि आत्मशक्ति होती है। इसने कहा अगर हमने ऐसा करने की कोशिश करी तो हम उस हॉलो का खाना बन जाएंगे इस सोल रिपर के साथ। There is only one way. ये कह रही है सिर्फ उसके लिए एक रास्ता है। तो ये कह रही है कि जो स्वॉर्ड है ये अपने अंदर ले ले, मतलब इचिगो अपने अंदर ले ले, और जिससे कि वो अपनी पावर्स इसे दे पाएगी। अबे इसने तो अपने दिल के अंदर ही ब्लेड घुसा लिया। तो इस सोल रिपर ने अपना नाम अब बताया हमें कि इसका नाम है रुकिया कुचिकी। ओ भाई ये तो सोल रिपर बन गया भाई, सोल रिपर बन गया भाई ये तो। आया आप बताता हूँ तेरे को, मेरी फैमिली को परेशान करता है तेरी तो। निकल निकल हट, एक खा ले मेरी तरफ से, बदतमीज कहीं के। ये क्या है? अच्छा स्वॉर्ड का कोई मूव है।
ओ तेरी, एक ही हिट में मार दिया उसे। अच्छा तो इसकी सोल रीपर पावर्स अब जा चुकी हैं। ये कह रही है कि अकेले लड़ाई करना थोड़ा सा मुश्किल है, इसलिए तुम्हें थोड़े से दोस्त जैसे लोगों की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे कि ये कह रही थी कि हमें थोड़े बहुत दोस्तों की ज़रूरत है फाइटिंग करने के लिए, और ये जो है अभी के लिए तो फ्री है, लेकिन बाद में जाके इसके लिए थोड़े से ऑब्स जैसी कोई चीज़ लगने वाली है। अब देखो चुनने की बात आई ना, मैं सच बता रहा हूँ, ये जो नीचे वाले दिख रहे हैं ना ये बहुत कैड़े हैं, बहुत ज़्यादा। क्या करें, चलो और ही मेरे को चुन लेते हैं। चलो मेरे दिमाग में कुछ और नहीं आ रहा था। तुम सोच रहे हो कि मुझे इन लोगों के नाम कैसे याद हैं। असल में ये एक anime वाला game है तो इसके नाम तो मुझे पता ही होंगे, तुम जानते हो मैं बहुत बड़ा anime लवर हूँ। और ही मैं good choice, I am sure that character will be very useful going forward. रहेगा तो जरूर। <laughs> अबे यार।
साले।
अच्छा तो हमारी नेक्स्ट फाइट होने वाली है और नेक्स्ट फाइट की तैयारी हमें करनी है। अच्छा मुझे एक नया एलाई चुनना होगा। मैं मैक्सिमम तीन कैरेक्टर्स को एक फाइट के अंदर ले सकता हूँ। यहाँ पर एक क्विज मेन्यू है और अब आगे की कहानी शुरू होने वाली है। तो ये है इचिगो का स्कूल, जहाँ पर ये हमेशा परेशान ही रहता है। देखो कल की रात क्या हुआ था, उस हॉलो ने उसकी बहन को उठा लिया था और ये कह रहा है कि उसकी बहन को पता ही नहीं कि उसने हॉलो को, मतलब उसको हॉलो ने उठा लिया, जैसे कि उनकी याददाश्त ही चली गई हो। और इसे लग रहा है कि वो लड़की है वो गायब हो चुकी है। अरे ये तो रही, ये शौक हो गया इसे देख के। अच्छा तो ये इसके स्कूल में आ गई पढ़ने के लिए, मतलब पढ़ने के बहाने से ये इसके स्कूल में आ गई है ताकि ये इसके साथ कांटेक्ट बनाए रख सके। अब जरा मेन बात होने वाली है। What the hell are you doing here? ये तो कह रहा भैया क्या कर रहे हो यहाँ पे। I can't only soul reaper can go back to the soul society. ये कह रही है सिर्फ सोल रीपर्स ही सोल सोसाइटी के अंदर वापस जा सकते हैं और अब इसके पास वाली पावर नहीं है जो कि कल की रात चली गई थी। अच्छा मैं समझ गया, ये कह रहा है कि जब तक ये सोल रीपर पावर्स रुकिया की वापस नहीं आती तब तक इचिगो को सारे काम करने पड़ेंगे, मतलब हॉलो को मारना वगैरह का। अरे ये तो अपने सोल रीपर वाले यूनिफॉर्म में आ गया। तो मैंने अपना करेक्टर भी चेंज कर सकता हूँ, यहाँ से मैं ओरिहिमे में और इचिगो में ट्रांसफॉर्म हो सकता हूँ। अबे इसमें भी बहुत ताकत है यार, मैं तो हल्के में ले रहा था। भाई साहब एक एक रहपट में निपटा रही है तो सबको। यहाँ पर एक डस्टबिन है, इसको भी मैं मार के थोड़ी सी चीजें ले लेता हूँ। बॉस बैटल, भाई बॉस बैटल होने वाली है, बॉस बैटल होने वाली। बॉस है किधर भाई? ये रहा, ये रहा, तो ये तो बहुत कड़ा लग रहा है भाई। रुक जा, मैं मार तो सकता हूँ इसको, लेकिन मुझे इचिगो में ट्रांसफॉर्म होना पड़ेगा उसके लिए। रुक जा, इचिगो बताएगा इसको तेरी तो। इधर आ, आधी एच पी से ज़्यादा खा गया मैं इसकी। निकल, मार दिया भाई। ये वाला अटैक मुझे सही में पसंद आया, बढ़िया था ये वाला अटैक। चलो हमारा ये वाला क्विज भी क्लियर हो चुका है। तो इसके बाद की कहानी अब शुरू हो चुकी है, जहां पर हमारा इचिगो स्कूल के ड्रेस में है। अच्छा ये लड़का जो है ये नया है, ये इचिगो का ही दोस्त है, इसका नाम चैड है और ये है एक परकीट। उसे एक बर्ड की तरह समझ लो, पैरट की तरह समझ लो। इचिगो ने पूछा कि ये बर्ड तुमने कहाँ से लिया? वो कह रहा है कि उसे वो कहीं से मिला है। हैं? ये पैरट बोल भी सकता है, इसका नाम है यूची शिबाता और ये पैरट बोल सकता है, यानी कि ये कोई नॉर्मल पैरट तो नहीं है। रुकिया कह रही है कि उसके अंदर, उस पैरट के अंदर कुछ भी हो सकता है, या तो कोई अच्छी आत्मा या तो कोई ईविल आत्मा भी हो सकती है, लेकिन कोई गारंटी नहीं है उस चीज की। इसने कहा है कि हमें उसे ऐसे ही छोड़ देना नहीं चाहिए, इस बात पे गौर देना चाहिए और एक कॉन्सो परफॉर्म करना चाहिए। कॉन्सो एक तरह से एक ऐसी टेक्निक है जिससे तुम आत्माओं को सोल सोसाइटी तक पहुंचा सकते हो। और अब क्या करना है मेरे को, यहाँ पर थोड़े बहुत ये हैं, इन्हें तो मैं यूं ही निपटा दूंगा भाई। हल्के फुल्के हैं, हल्के फुल्के। कौन है भाई जो इनसे हार जाता होगा, मतलब जरा सा भी डैमेज नहीं दे पाते, कुछ नहीं कर पाते। यहाँ पर एक डस्टबिन है, इसे मैं फोड़ देता हूँ। और अब मुझे यहाँ पर जाना है और इधर एक बॉस बैटल होने वाली है। लेकिन ये दो दो क्यों आ रहे हैं? ये मल्टीप्लेयर तो नहीं चल रहा, इन्हें तो अकेले ही मार दिया सबको। पर मेरा क्वेस्ट क्लियर हो गया। तो भाई बस अभी के लिए इतना काफी है। मैं मिलता हूँ तुमसे अगली वीडियो के अंदर। जय श्री राम।